नमस्कार दोस्तों, ज्ञान एकेडमी के ऑनलाइन क्लास में आपका हार्दिक स्वागत है। और आज हम अपने वीडियो में जिस चीज़ की बात करने जा रहे हैं, आज हम देखेंगे आपका 2018 में उत्तराखंड राज्य में हुए प्रवक्ता संवर्ग यानी कि लेक्चरार का जो एग्जाम हुआ था उसके पेपर का हम सोल्यूशन देखेंगे, एक्सप्लेनेशन के साथ उसको विस्तार रूप में हम देखते हुए चलेंगे। और आज हम जिस विषय का पेपर सॉल्व करने जा रहे हैं, जिस विषय का हम हल निकालने जा रहे हैं, वो है आपका विषय है इतिहास यानी कि हिस्ट्री। तो हिस्ट्री के पेपर की आज हम बात करते हुए चलेंगे। इससे पहले मैं आप सबको बताना चाहता हूं कि ज्योग्राफी का पेपर और पॉलिटिकल साइंस यानी कि राजनीतिक विज्ञान का पेपर जो 2018 में हुआ था उत्तराखंड में, वो हमारे चैनल में अपलोड हो चुका है। हम नीचे आपको उसका लिंक दे देंगे, आप उस लिंक के थ्रू जा सकते हैं और सीधे उस पेपर को देखिए, उसका पूरा सोल्यूशन के साथ देखिए। बहुत बढ़िया तरीके से उसे एक्सप्लेन करते हुए हमने उसको आंसर दिया है, पेपर को सॉल्व कराया है। ठीक है दोस्तों, तो शुरू करते हैं आज का वीडियो और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। देखिए क्वेश्चन नंबर पहला यहां पर दिया गया है, मोहनजोदाड़ो जिले में स्थित है। यानी कि यहां पर यह पूछना चाहता है कि मोहनजोदाड़ो जो आपका इंडस वैली सिविलाइजेशन, सिंधु घाटी सभ्यता की एक साइट थी, वो किस जिले में पड़ती है। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका निकल के आएगा आंसर सी यानी कि लरकाना। देखिए दोस्तों, लरकाना की अगर बात करें तो लरकाना आपका पाकिस्तान के सिंध प्रांत का एक जिला है जिसके अंदर मोहनजोदाड़ो पड़ता है। मोहनजोदाड़ो आपको जैसे कि आप सबको पता है, मोहनजोदाड़ो सिंधु घाटी सभ्यता में पाया गया एक स्थल था। और इसकी खोज किसने की थी मोहनजोदाड़ो की? इसकी खोज की थी राखल दास बनर्जी ने। राखल दास बनर्जी ने इसकी खोज की थी और वो की थी आपका 1922 में। सिंधु घाटी सभ्यता की अगर मैं बात करूं तो देखिए 2350 बीसी से लेकर 2350 बीसी से लेकर आपका 1750 बीसी तक ये सिविलाइजेशन चली थी, यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता आपका चली थी। और सबसे पहले जो साइट देखी गई थी वो 1921 में, यानी कि 1921 में दयाराम साहनी द्वारा इसकी खोज की गई थी और उस साइट का नाम था आपका हड़प्पा। हड़प्पा की साइट सबसे पहले देखी गई थी। तो दोस्तों कुछ फैक्ट थे इंडस वैली सिविलाइजेशन से संबंधित जिसको आप ध्यान में रखिएगा, जहां से एग्जाम में बार बार आपके क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ बढ़ते हैं। यहां पर पूछा गया है वैदिक साहित्य का प्राचीनतम ग्रंथ कौन सा है। आपके ऑप्शन है ऋग्वेद, उपनिषद, सूत्र और महाकाव्य। देखिए सबसे प्राचीन जो आपका ग्रंथ है वो है आपका ऋग्वेद। आपको जिस प्रकार से पता है, हम अगर वैदिक साहित्य की बात करें, वैदिक पीरियड की बात करें तो आपका 1500 से लेकर आपका 600 बीसी तक हम वैदिक साहित्य को लेकर चलते हैं, जिसमें आपका 1500 से 1000 बीसी तक आपका कौन सा काल चलता है, ऋग्वैदिक काल चलता है। ठीक है दोस्तों, यानी कि 1500 से 1000 बीसी के बीच में आपका ऋग्वेद का निर्माण हुआ था, ऋग्वेद को गठन किया गया था, ऋग्वेद का संकलन किया गया था। इसके आगे 1000 से 600 बीसी के बीच में आपका अन्य तीन वेद यानी कि यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद बने थे। तो दोस्तों यहां पर सही आंसर होगा आपका ऋग्वेद। सबसे प्राचीन वेद कौन, सबसे प्राचीन ग्रंथ अगर हम बात करें वैदिक साहित्य की तो वो निकल कर आता है ऋग्वेद। ऋग्वेद के विषय में कुछ देखते हुए चलते हैं। ऋग्वेद में 10 मंडल हैं, 1028 सूक्त हैं यानी कि मंत्र हैं इसके अंदर। और यहां पर देखिए दोस्तों कुछ जो इसके मंडल है वो काफी प्रसिद्ध हैं, काफी एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे मंडल नंबर 3, मंडल नंबर 3 में देखिए गायत्री मंत्र का वर्णन है जिसको विश्वामित्र ने लिखा था सूर्य की देवी सावित्री के लिए। और आपका मंडल नंबर 9, मंडल नंबर 9 में आपका क्या है, सोम देवता के बारे में बताया गया है, सोमरस के बारे में बताया गया है। मंडल नंबर 10 की बात करें तो इसमें वर्ण व्यवस्था देखने को मिलती है। मंडल नंबर 10 में आपका पुरुष सूक्त है जिसके अंदर वर्ण व्यवस्था की बात करी गई है। और दोस्तों एक चीज और बताते हुए आपको मैं चलता हूं कि मंडल 1 और मंडल 10, ये दो मंडल आपका सबसे नवीन मंडल है, यानी कि सबसे बाद में जोड़े गए थे, और सबसे प्राचीन आपका 2 से 7 जो मंडल थे वो सबसे प्राचीन थे। ठीक है दोस्तों, ये हमने बात करी ऋग्वेद की। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 3 की ओर। क्वेश्चन नंबर 3 में पूछा गया है कि ऋग्वैदिक काल का सर्वशक्तिमान देवता था। क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर देखिए, ऑप्शन है अग्नि, सोम, इंद्र और वरुण। तो इसका आंसर होगा सही आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आपका इंद्र। देखिए दोस्तों, सबसे ज्यादा शक्तिशाली जिसे माना गया है, सबसे ज्यादा पावरफुल जिसे माना गया है, वो माना गया है इंद्र को ऋग्वैदिक काल में। ये हम कह सकते हैं कि जो देखिए 250 श्लोक जो है आपका, 250 यानी कि 250 जो श्लोक हैं, 250 श्लोक वो किसके ऊपर लिखे गए हैं? 250 बार इंद्र का जिक्र किया गया है, 250 बार इंद्र भगवान का जिक्र किया गया है किसमें? ऋग्वेद में। और इंद्र को देखिए सर्वशक्तिमान कहा जाता था। इस समय पे इंद्र को बोला जाता था पुरंदर। क्या बोला जाता था? पुरंदर। पुरंदर का अर्थ होता है आपका किलो को ध्वस्त करने वाला, किलो को तोड़ने वाला। तो देखिए इंद्र जो भगवान थे ऋग्वैदिक काल में, इनको माना जाता था युद्ध का देवता। किसका देवता? युद्ध का देवता। और साथ में इनको यह भी कहा जाता था अनार्यों का नाश करने वाला। ठीक है दोस्तों, तो ये हमने बात करी ऋग्वैदिक काल के सर्वशक्तिमान देवता की। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। राजत्व की देवी उत्पत्ति का सिद्धांत प्रथम बार पाया गया था या पाया जाता है। इसका सही आंसर आपका होगा उत्तर वैदिक काल में, जिसका टाइम पीरियड मैं आपको बता चुका हूं। उत्तर वैदिक साहित्य में जिसका टाइम पीरियड मैं आपको बता चुका हूं कितना आपका 1000 से लेकर 600 बीसी तक। और जो 1000 बीसी का जो टाइम था, यहीं पर ही लोहे की खोज भी हुई थी, लोहा यहीं पर ही निकल कर आया था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की ओर। क्वेश्चन नंबर 5 यहां पर पूछा गया हिरण्य कर था, हिरण्य कर था, ये किस प्रकार का कर था? तो देखिए यहां पर इसका सही आंसर होगा हिरण्य जो कर था वो कैसा कर था? एक कृषि कर था। तो सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की ओर। क्वेश्चन नंबर 6 में पूछा गया है वाराह मिहिर ने प्रसिद्ध ग्रंथ लिखा था। ऑप्शन है आपके अर्थशास्त्र, मृच्छकटिकम, शुक्र नीतिसार और बृहत संहिता। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका निकल कर आएगा क्या? बृहत संहिता। जो बृहत संहिता लिखी गई थी वो किसके द्वारा लिखी गई थी? वाराह मिहिर के द्वारा लिखी गई थी। यहां पर बात करें वराह मिहिर की, तो वराह मिहिर जो थे आपका चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में चंद्रगुप्त मौर्य के नवरत्नों में से एक थे और इन्हीं के द्वारा जो लिखा गया था बृहत संहिता लिखा गया था। अब बात करें बृहत संहिता है क्या, तो देखिए दोस्तों बृहत संहिता संस्कृत में रचित क्या है, एक विश्वकोश है। संस्कृत में इसको लिखा गया है और संस्कृत में रचित एक आपका विश्वकोश है क्या, बृहत संहिता। अन्य ऑप्शन अगर हम देखते हुए चले, ऑप्शन नंबर 1 बोला गया अर्थशास्त्र, तो देखिए अर्थशास्त्र लिखी थी चाणक्य ने।
ऑप्शन नंबर बी है मृच्छकटिकम। तो देखिए मृच्छकटिकम के राइटर कौन थे? मृच्छकटिकम को लिखा था शूद्रक ने। शूद्रक के द्वारा लिखा गया था मृच्छकटिकम को। और मृच्छकटिकम का अर्थ होता है मिट्टी का खिलौना। और मृच्छकटिकम क्या है? एक मृच्छकटिकम एक संस्कृत का एक नाटक है। आगे देखिए ऑप्शन नंबर 3 है शुक्र नीति सार। तो शुक्र नीति सार जो है आपका वो शुक्राचार्य द्वारा रचित है और शुक्र नीति सार धर्मशास्त्र का ही क्या है, एक भाग है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की ओर। क्वेश्चन नंबर 7 में पूछा गया है क्षत्रप किसके अधीन प्रांतीय क्षत्रप थे? ऑप्शन है आपका A Kushan, B Shaka, Indo Greek, C Indo Greek और डी पल्लव। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका निकल कर आता है ऑप्शन नंबर बी यानी कि शक। शकों के अधीन क्षत्रप क्या थे? एक प्रांतीय क्षत्रप थे। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 8 की ओर। अशोक के शासनकाल में धर्म और नैतिकता का अधिकारी कौन था? ऑप्शन है आपके ए महामात्र, बी धर्म महामात्र, सी राजुक और डी आपका पुलिस। तो दोस्तों इसका सही आंसर है, जैसे कि धर्म और नैतिकता की बात करी गई है तो यहां पर इसका सही आंसर निकल कर आएगा आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि धर्म महामात्र। धर्म महामात्र अर्थात जो धर्म और नैतिकता का ख्याल रखता है, धर्म और नैतिकता के पालन करवाने वाला अधिकारी। तो इसका सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी धर्म महामात्र। आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर 9 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 9 में पूछा गया है आपका कादम्बरी किसने लिखी थी? ऑप्शन है आपके हर्षवर्धन, कालिदास, बाणभट्ट और ऑप्शन नंबर आपका डी है शीलभद्र। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा आपका बाणभट्ट। बाणभट्ट के द्वारा लिखा गया था किसको? कादम्बरी को। यहां पर थोड़ा एक्सप्लेनेशन देखते हुए चलते हैं। बाणभट्ट कौन थे? बाणभट्ट हर्षवर्धन के दरबार में रहते थे, हर्षवर्धन के एक कवि थे और इन्होंने जो कादम्बरी लिखा था दोस्तों, यहां पर देखिए क्वेश्चन पूछा भी जाता है, जो कादम्बरी था, कादम्बरी को लिखने से पहले इन्होंने कादम्बरी को पूर्ण रूप से लिखा नहीं था और उसको लिखने से पहले इनकी क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी। तो जो कादम्बरी जो इनका किताब है, कादम्बरी जो इनकी बुक है, वो इनके बेटे, और बेटे का नाम था भूषण भट्ट। तो देखिए कादम्बरी को पूरा किसने किया था? कादम्बरी को पूरा किया था भूषण भट्ट ने, क्योंकि कादम्बरी को पूरा लिखने से पहले ही बाणभट्ट जी की क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी। तो इनके बेटे भूषण भट्ट ने इसको पूरा किया था। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की ओर। और क्वेश्चन नंबर 10 में पूछा है जैन धर्म का प्रथम तीर्थकर कौन था, यानी कि प्रथम प्रवर्तक कौन था? ऑप्शन है आपका ए महावीर स्वामी, बी है आपका अरिष्टनेमी, सी है ऋषभदेव और डी है आपका पार्श्वनाथ। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका निकल कर आता है ऑप्शन नंबर सी यानी कि ऋषभदेव। देखिए ऋषभदेव जो थे जैन धर्म के पहले तीर्थकर थे। इनका जो आपका चिन्ह था वो था सांड। क्या था आपका? सांड। यहां पर देखिए फिर हम और ऑप्शनों को भी ध्यान में लेते हुए चलते हैं। पहला ऑप्शन यहां पर दिया है महावीर स्वामी। तो महावीर स्वामी जो थे आपके 24वें नंबर के तीर्थकर थे और इनका चिन्ह क्या था? इनका चिन्ह था आपका सिंह। सिंह मतलब शेर। ठीक है दोस्तों, दूसरा ऑप्शन देखिए यहां पर दिया गया है अरिष्टनेमी। अरिष्टनेमी आपके कौन से नंबर के तीर्थकर थे? अरिष्टनेमी आपके थे 22वें नंबर के तीर्थकर और इनका जो आपका चिन्ह था वो था शंख। क्या था? शंख। ठीक है दोस्तों, और लास्ट ऑप्शन हमारे पास देखने को मिला है पार्श्वनाथ। तो पार्श्वनाथ जो थे ये आपका 23वें नंबर के तीर्थकर थे। कौन से नंबर के? 23वें नंबर के तीर्थकर थे और इनका जो चिन्ह था वो था आपका सर्प। ठीक है दोस्तों, यहां से भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। इसी के साथ साथ मैं दोस्तों आपको ये बताते हुए चलता हूं कि देखिए ऋषभदेव और अरिष्टनेमी ये दोनों जो आपके जैन तीर्थकर हैं, इन दोनों के विषय में किसमें देखने को मिला है? ऋग्वेद में। ऋग्वेद में अरिष्टनेमी और आपका ऋषभदेव, इन दोनों के विषय में चर्चा की गई है। दोनों का नाम हमें कहां देखने को मिलता है? ऋग्वेद में देखने को मिलता है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ को। क्वेश्चन नंबर 11 में पूछा गया है तीसरी बौद्ध सभा किसके सभापतित्व में हुई थी? यानी कि यहां पर यह पूछना चाह रहा है अध्यक्ष का नाम। जो भी तीसरी बौद्ध सभा हुई थी उसमें अध्यक्षता किसने की थी? ऑप्शन नंबर ए है अशोक ने, ऑप्शन नंबर बी है कनिष्क ने, ऑप्शन नंबर सी है मोगलीपुत्र तिष्य ने और ऑप्शन नंबर डी है आपका क्या यहां पर अश्वघोष ने। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका निकल कर आता है मोगलीपुत्र तिष्य ने। बात करें, देखिए चार बौद्ध संगीतियां हम पढ़ते हैं इतिहास में बौद्ध धर्म से संबंधित। यहां पर क्वेश्चन पूछा गया है तीसरी बौद्ध सभा से, बौद्ध संगति से। तो बात करें तो देखिए 250 एडी यानी कि 250 ईस्वी में तीसरी बौद्ध सभा हुई थी। ये हुई कहां थी? ये हुई थी पाटलिपुत्र में, जिसको आज की डेट में आप क्या कहते हैं? आज की डेट में आप बोलते हैं पटना। शेरशाह सूरी द्वारा इसका नाम परिवर्तित कर दिया गया था और इसका नाम रखा गया था पटना, ठीक है, जो बिहार की राजधानी है। यहां पर हम बात करते हैं कि किसकी अध्यक्षता में हुई थी। मैंने आपको अध्यक्षता का नाम बता दिया, अध्यक्ष का नाम था मोगलीपुत्र तिष्य। और यहां पर देखिए एक क्वेश्चन ये आता है कि किस शासक के संरक्षक में, किस शासक के संरक्षण में तीसरी बौद्ध संगति को किया गया था? तो शासक का नाम है अशोक, यानी कि अशोक के संरक्षण में तीसरी बौद्ध संगति हुई थी। और अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन निकल कर आता है कि निष्कर्ष क्या निकला, इस तीसरी बौद्ध संगति में हुआ क्या था। तो देखिए तीसरी बौद्ध संगति में आपका अभिधम्म पिटक, किसको? अभिधम्म पिटक को जोड़ा गया था। अभिधम्म पिटक, तीन पिटक आपको पता है बौद्ध धर्म के, सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। और अभिधम्म पिटक जो है आपका गौतम बुद्ध की दर्शनों का विचार करता है, यानी गौतम बुद्ध की फिलोसफी का विचार बताता है। तो तीसरी बौद्ध संगति में आपका अभिधम्म पिटक को जोड़ा गया था। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ को। क्वेश्चन नंबर 12 यहां पर क्या बोलता है, तो क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ को बढ़ते हैं। और क्वेश्चन नंबर 12 में पूछा गया है मुद्रा राक्षस किसने लिखी थी। तो यहां पर आपके ऑप्शन देखने को मिले हैं हमें। ऑप्शन ए है कालिदास, ऑप्शन बी है विशाखदत्त, ऑप्शन सी है आपका कौटिल्य और ऑप्शन डी है आपका पतंजलि। तो दोस्तों इसका सही आंसर है आपका क्या, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी यानी कि विशाखदत्त। बात करें मुद्रा राक्षस की, देखिए मुद्रा राक्षस जो है संस्कृत में लिखा गया है, विशाखदत्त के द्वारा लिखा गया है और मुद्रा राक्षस में चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य का आधार बनाते हुए इसको लिखा गया है। किसको? मुद्रा राक्षस को। इसी के साथ साथ देखिए दोस्तों, जो विशाखदत्त थे, विशाखदत्त संस्कृत के एक नाटककार थे, संस्कृत में नाटक लिखा करते थे। और ये कौन थे? ये गुप्त काल के एक महान विभूति थे, गुप्त काल की महान विभूति माना गया है किसको? विशाखदत्त को। इसके अलावा देखिए विशाखदत्त का एक उपन्यास बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, उसका नाम भी आप देख लीजिए, उसका नाम है आपका देवी चंद्र गुप्तम। क्या नाम है? देवी चंद्र गुप्तम। देवी चंद्र गुप्तम भी किसके द्वारा लिखा गया है? विशाखदत्त के द्वारा लिखा गया है। और देवी चंद्र गुप्तम का आधार क्या है? ये लिखा गया है गुप्त वंशी राजा रामचंद्र की पत्नी ध्रुव देवी और उनके छोटे भाई चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के बीच की जो कहानी है इसके ऊपर लिखा गया है देवी चंद्रगुप्त, जिसमें आपने पढ़ा होगा कि ध्रुव देवी को किसके द्वारा, उनके पति रामचंद्र के द्वारा शकों को सौंप दिया गया था। तब रामचंद्र के छोटे भाई चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने बदले की आग में रामचंद्र की हत्या की थी और जो आपका ध्रुव देवी थी उनके साथ विवाह किया था। ये कहानी है किसकी? देवी चंद्रगुप्तम की। और यहां पर जो मुद्रा राक्षस की बात करी गई है इसमें आपका चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य के विषय में लिखा गया है। ठीक है दोस्तों, आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की। क्वेश्चन नंबर 13 में पूछा गया है आपका यहां पर कि कलिंग राजा खारवेल की मेघवाहन वंशावली किस राज्य से संबंधित थी? तो देखिए दोस्तों ऑप्शन है आपका, option number A Chedi, option number B Sen, option number C Kadamba और ऑप्शन नंबर डी है आपका अहोम। तो दोस्तों इसका सही आंसर निकल कर आता है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि चेदी जो आपका था, चेदी वंशावली जो आपका मेघवाहन वंशावली हो, चेदी राजवंश से संबंधित थी। चेदी राजवंश की अगर बात करें तो चेदी भारत की एक प्राचीन जाति थी और जो पहले यानी कि पूर्व में चेदी महाजनपद क्या था, चेदी महाजनपद हमें देखने को मिला है। 14 आपका जो है महाजनपदों की बात करी गई तो उसमें चेदी भी एक महाजनपद हमें देखने को मिला है। अब चेदी महाजनपद जो है इसके अंतर्गत आपका बुंदेलखंड, याद रखिएगा बुंदेलखंड और उसके आसपास का जो प्रदेश है वो शामिल था। देखिए महाभारत में भी इस जनपद की बात करी गई है और महाभारत में चेदी को क्या बोला गया है, चेदी जनपद को बोला गया है आपका सुक्तिमती। ठीक है, देखो दोस्तों सुक्तिमती बोला गया किसको, चेदी जनपद को। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की ओर को। देखिए क्वेश्चन नंबर 14 में पूछा गया है प्रयाग प्रशस्ति के अनुसार गुप्त शासक समुद्रगुप्त के सीमावर्ती राज्यों के साथ किस प्रकार के संबंध थे? ऑप्शन ए है सर्वकरदान, ऑप्शन बी है आज्ञाकरण, ऑप्शन सी है आपका प्राणामागमन और ऑप्शन डी है आपका उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका निकल कर आता है उपरोक्त सभी, यानी कि चंद्रगुप्त के अपने जो संबंध थे वो तीनों प्रकार के संबंध हमें देखने को मिलते हैं किसमें, प्रयाग प्रशस्ति में।
अब बात करें प्रयाग प्रशस्ति की यहां पर, तो देखिए प्रयाग प्रशस्ति को लिखा किसने था? देखिए ये एक लेख था और इस लेख को लिखा गया था किसके द्वारा? हरिषेण के द्वारा। किसके द्वारा? आपका हरिषेण के द्वारा इस लेख को लिखा गया था। हरिषेण जो थे आपका समुद्रगुप्त, जो गुप्त वंश के राजा थे, समुद्रगुप्त के एक दरबारी कवि थे और उन्होंने क्या लिखा था? प्रयाग प्रशस्ति नामक एक लेख लिखा था। दोस्तों आप याद रखिएगा जो ये लेख था, इस लेख को समुद्रगुप्त ने 200 ईस्वी के टाइम पे, कब? 200 ईस्वी के टाइम पे कहां गुदवाया था, कहां लिखवाया था? समुद्रगुप्त द्वारा कौशाम्बी से लाए गए अशोक स्तंभ में खुदवाया गया था। किसको? प्रयाग प्रशस्ति के लेख को। कहां लिखवाया गया था, कहां खुदवाया गया था? कौशाम्बी से लाए गए अशोक स्तंभ में, और वो अशोक स्तंभ लाया गया था 200 ईसा के टाइम पे समुद्रगुप्त के द्वारा। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं यहां पर क्वेश्चन नंबर 15 की। क्वेश्चन नंबर 15 में पूछा गया है कनिष्क के समय का महान विद्वान कौन था? तो देखिए यहां पर क्वेश्चन नंबर 15 का सही आंसर निकल कर आता है आपका क्या? ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अश्वघोष। अश्वघोष जो थे कनिष्क के समय के महान विद्वान थे और आपको याद होगा कि कनिष्क के समय ही चौथी बौद्ध संगति हुई थी। कहां? कुंडलवन कश्मीर में। और इसकी जो अध्यक्षता की थी वो की थी वसुमित्र ने, उपाध्यक्ष थे इसके अश्वघोष। और यहां पर जो था आपका बौद्ध धर्म दो भागों में टूट गया था, एक भाग बना महायान और एक भाग बना हीनयान। ठीक है दोस्तों, यहां पर क्वेश्चन पूछा गया है कनिष्क के महान विद्वान, हमने आंसर दिया अश्वघोष। अश्वघोष के द्वारा क्या लिखा गया है? अश्वघोष ने लिखा है आपका बुद्ध चरित्र। बुद्ध चरित्र की रचना किसने की है? अश्वघोष ने की है। और बुद्ध चरित्र जो आपकी इनके द्वारा लिखा गया है इसको बौद्ध धर्म की रामायण भी माना जाता है। ठीक है दोस्तों, तो ये बात हमने करी क्वेश्चन नंबर 15 की। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की ओर। क्वेश्चन नंबर 16 में पूछा गया है राजतरंगिणी इतिहास का स्रोत है। ऑप्शन नंबर ए गुजरात का, ऑप्शन नंबर बी पंजाब और बंगाल का, ऑप्शन नंबर सी कश्मीर का और ऑप्शन नंबर डी है आपका महाराष्ट्र का। तो दोस्तों इसका सही आंसर निकल कर आएगा कश्मीर। देखिए कश्मीर को इतिहास को जानने का एकमात्र स्रोत हमें जो मिलता है वो मिलता है राजतरंगिणी। और राजतरंगिणी किसके द्वारा लिखा गया था? ये लिखा गया था आपका कल्हड़ के द्वारा। कल्हड़ के द्वारा लिखा गया था राजतरंगिणी को, जो कश्मीर के इतिहास का जिक्र करता है, कश्मीर के इतिहास को दर्शाता है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की। क्वेश्चन नंबर 17 में पूछा गया है गुप्त काल में विष्टि, याद रखिएगा विष्टि, विष्टि शब्द प्रयुक्त होता था। ए भूमि अनुदान के लिए, बी बेगार श्रम के लिए, सी कृषि मजदूरी के लिए और डी है आपका दस्तकारों के लिए। तो दोस्तों इसका सही आंसर है आपका किस क्या? बेगार श्रम के लिए। बेगार श्रम मतलब कि बिना मजदूरी देकर जो श्रम कराया जाता है उसे बेगार श्रम कहते हैं। तो बेगार श्रम के लिए आपका क्या यूज करा जाता था? विष्टि शब्द यूज करा जाता था गुप्त काल में।
आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर 18 की बात करते हैं। मैत्रक वंशी शासकों द्वारा किस प्रमुख शिक्षा केंद्र को उदारतापूर्वक सहायता एवं संरक्षण दिया गया था? तो दोस्तों इसका सही आंसर है आपका क्या? आपका वल्लभी। वल्लभी इसका सही आंसर है। वल्लभी को मैत्रक वंशी शासकों द्वारा क्या दिया गया था? सहायता और संरक्षण दिया गया था। आगे बढ़े क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। क्वेश्चन नंबर 19 में पूछा गया है, चार अश्वमेध यज्ञ एवं सम्राट की उपाधि धारण करने वाला वाकाटक शासक निम्नलिखित में से कौन था? तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका निकल कर आएगा प्रवरसेन प्रथम। प्रवरसेन प्रथम जो वाकाटक वंश के शासक थे, इन्होंने चार अश्वमेध यज्ञ करवाए थे और किसकी उपाधि ली थी? सम्राट की उपाधि ली थी। तो सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए प्रवरसेन प्रथम। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की ओर। क्वेश्चन नंबर 20 में पूछा गया है, कोल्लम संवत का प्रारंभ किस दार्शनिक के सुधारों के समय से माना जाता है? ऑप्शन है आपका रामानुजाचार्य, ऑप्शन बी है आपका कबीर, ऑप्शन सी है आपका वल्लभाचार्य और ऑप्शन डी है आपका शंकराचार्य। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका निकल कर आएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि शंकराचार्य। देखिए दोस्तों शंकराचार्य को हिंदू धर्म का पुनर्संस्थापक माना गया है। बात करें शंकराचार्य की तो 507 बीसी के टाइम पे यानी कि 507 ईसा पूर्व इनका जन्म हुआ था। कहां? कल्लादी, कल्लादी केरल में इनका जन्म हुआ था। यानी कल्लादी जो वर्तमान समय में कहां पड़ता है? केरल में पड़ता है। और इस समय पे जब इनका जन्म हुआ था इस समय पे कहां शामिल था? उस समय पे ये चेर साम्राज्य के अधीन आता था। चेर साम्राज्य के राज्य में शामिल था क्या? कल्लादी, जहां इनका जन्म हुआ था शंकराचार्य का। इसी के साथ देखिए शंकराचार्य के कुछ नाम है जो एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। शंकराचार्य को शिवावतार, आदि गुरु, धर्म प्रवर्तक ये सब बोला जाता है। और इसी के साथ जो बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछा जाता है कि प्रच्छन्न बुद्धा किसे कहा जाता है? प्रच्छन्न बुद्धा, प्रच्छन्न बुद्धा किसे कहा जाता है? प्रच्छन्न बुद्धा का अर्थात है छिपा हुआ बुद्धा। तो प्रच्छन्न बुद्धा बोला जाता है आपका किसको? शंकराचार्य को। और जो रामानुजन थे, रामानुजन के द्वारा शंकराचार्य को प्रच्छन्न बुद्धा कहा गया था। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आपका 21 की ओर। क्वेश्चन नंबर 21 में पूछा गया है, चोलकालीन स्थानीय स्वशासन एवं ग्राम व्यवस्था के अंतर्गत सभा, याद रखिएगा सभा नामक संस्था कहां कार्यरत है? सभा के विषय में पूछ रहा है क्या? चोलकालीन स्थानीय स्वशासन में। तो यहां पर ऑप्शन है वलनाडु, नाडु, ब्राह्मणों को दान में दिए जाने वाले गांव या फिर साधारण गांव। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका ब्राह्मण को दान में दिए जाने वाले गांव। जो चोल शासन था, चोल स्वशासन था, चोल साम्राज्य था, इसके अंतर्गत ब्राह्मणों को जो गांव दान में दिया जाता था वहां पर कौन सी सभा काम करती थी, कौन सी संस्था काम करती, वहां पर आपका सभा नाम की एक संस्था कार्यरत थी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की ओर को जानते हैं क्वेश्चन नंबर 22 किस विषय में बात करता है, किस टॉपिक को लेकर आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शन नंबर 22 की बात को, सॉरी क्वेश्चन नंबर 22 की बात करें तो यहां पर पूछा गया होयसलेश्वर और चत्राकेश्वर प्राचीन मंदिर किस होयसल शासक के संरक्षण में बनाए गए थे? तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका निकल कर आता है यहां पर क्वेश्चन नंबर 22 का ऑप्शन नंबर सी, विष्णुवर्धन के संरक्षण में इन मंदिरों का निर्माण किया गया था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की ओर। क्वेश्चन नंबर 23 में पूछा गया है, किस पाल शासक के दरबार में जावा के राजा शैलेंद्र बलपुत्र देव ने नालंदा विश्वविद्यालय में जावा के विद्यार्थियों के संबंध में एक दूत मंडल भेजा था? जावा देखिए इंडोनेशिया का एक द्वीप है और जो पाल शासक थे वो मुख्यतः कहाँ राज करते थे? मुख्यतः बंगाल में राज करते थे। तो पाल शासक के किस पाल शासक के समय इनको भेजा गया था? ऑप्शन है आपका A Dharmapala, option B Devpal, option C Narayanpal, option D है आपका महिपाल फर्स्ट। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका निकल कर आता है ऑप्शन बी, यानी कि देवपाल के समय पर यह दूत मंडल भेजा गया था। बात करें देवपाल की तो देखिए जो धर्मपाल यहां पर राजा था पाल वंश का, उसका ही उत्तराधिकारी कौन था? उसका ही उत्तराधिकारी था देवपाल। इसने गुर्जरों और हुड़ों को पराजित किया था। किनको? गुर्जरों और हुड़ों को पराजित किया था। इसके समय की बात करें, इसके टाइम पीरियड की बात करें तो 810 से लेकर 850 एडी तक ये क्या रहा आपका राजा रहा, 810 से लेकर 850 ईस्वी तक। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की ओर। क्वेश्चन नंबर 24 में पूछा गया है, दान सागर एवं अद्भुत सागर नामक ज्योतिष ग्रंथों की रचना करने वाला सेन शासक था। ऑप्शन है आपका सामंत सेन, बल्लाल सेन, विजय सेन और डी है आपका लक्ष्मण सेन। दोस्तों इसका सही आंसर आपका निकल कर आता है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि बल्लाल सेन। बल्लाल सेन जो आपका एक सेन शासक था, इसी ने दान सागर और अद्भुत सागर नामक ज्योतिष ग्रंथों की रचना की थी। अगर बल्लाल सेन की बात करें तो इसका जो टाइम पीरियड है वो टाइम पीरियड है आपका इसका 1158 यानी कि 1158 से लेकर 1179 तक, यानी कि 1179 ईस्वी तक इसने राज किया। और देखिए दोस्तों यहां से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल कर आता है बल्लाल सेन के विषय में। बल्लाल सेन के विषय में यह क्वेश्चन निकल कर आता है कि पाल वंश को बंगाल से अंत करने वाला शासक कौन था? बल्लाल सेन था। यानी कि बल्लाल सेन ने बंगाल से पाल वंश का शासन क्या कर दिया था? खत्म किया था। पाल वंश के शासन का अंत किया था कहां पर? बंगाल में। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की ओर को। यहां पर क्वेश्चन नंबर 25 पूछा गया है, किस राजवंश ने गुर्जर प्रतिहारों पर दबाव डालने के लिए अरबों से मित्रता की, मस्जिद एवं कानून बनाने के साथ व्यापारिक सुविधाएं भी प्रदान की थी? तो देखिए दोस्तों इसका सही आंसर है आपका यहां पर क्या? Option number C. Option number C यानी कि राष्ट्रकूट शासकों ने यह कार्य किया था, अरबों के साथ मित्रता की थी गुर्जर प्रतिहारों जो वंश था उसके ऊपर दबाव डालने के लिए। राष्ट्रकूट वंश की अगर हम बात करें तो 736 से लेकर आपका 973 ईस्वी तक इनका शासन देखने को मिलता है आपका। ठीक है, दक्षिण भारत का एक राज्य था जो दंती दुर्ग था, एक इसका जो प्रथम शासक था उस शासक का नाम था क्या? दंती दुर्ग। दंती दुर्ग राष्ट्रकूट वंश का क्या था? पहला शासक था।
दक्षिण भारत का वंश है, दक्षिण भारत का एक राज्य था। और दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो राष्ट्रकूट वंशों से संबंधित आता है वो ये है कि जो एलोरा और एलिफेंटा की गुफाएं हैं महाराष्ट्र के पास, एलोरा और एलिफेंटा की गुफाएं, उनका निर्माण राष्ट्रकूट शासकों के द्वारा ही कराया गया था। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं किसकी, क्वेश्चन नंबर आपका 26 की। क्वेश्चन नंबर 26 में पूछा गया है पद्मावती कथा का रचनाकार कौन था? ऑप्शन है आपके मुल्ला दाऊद, ऑप्शन बी है आपका दामोदर कवि, ऑप्शन सी है कुतुबन और ऑप्शन डी है आपका मलिक मोहम्मद जायसी। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर यहां पर निकल कर आता है, उसका सही आंसर आपका निकल कर आया है यहां पर क्या, उसका सही आंसर है मलिक मोहम्मद जायसी। देखिए मलिक मोहम्मद जायसी ने जो क्या था, पद्मावत की रचना की थी। और पद्मावत जो है आपका देखिए चित्तौड़ के राजा थे राजा रावल रतन सिंह। तो राजा रावल रतन सिंह की जो पत्नी हुआ करती थी पद्मनी या पद्मावती, तो पद्मावती राजा रावल रतन सिंह इनके पति और अलाउद्दीन खिलजी, कौन? अलाउद्दीन खिलजी जो खिलजी वंश का एक शासक था, खिलजी वंश का एक राजा था। इन तीनों को आधार पर रखते हुए ये कथा लिखी गई है पद्मावती की। और लिखा किसके द्वारा गया है? मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा लिखा गया है। तो दोस्तों जो मलिक मोहम्मद जायसी था वो शेर शाह सूरी, जिसने हुमायूं को चौसा और आपका बिलग्राम के युद्ध में 1540 में पराजित करके भारत से निष्कासित कर दिया था, शेर शाह सूरी सूरवंश की जिसने स्थापना की थी, तो शेर शाह सूरी के समकालीन था कौन? मलिक मोहम्मद जायसी, जिसने रचना की है पद्मावती की कथा की। ठीक है दोस्तों, हाल ही में इसके ऊपर एक मूवी बनी थी जिसमें दीपिका पादुकोण, शाहिद कपूर और आपका रणवीर सिंह ने रोल अभिनय किया था। अलाउद्दीन खिलजी का आपका रणवीर सिंह ने, राजा रावल रतन सिंह का आपका शाहिद कपूर ने और पद्मावती का रोल किया था आपका दीपिका पादुकोण ने। ठीक है दोस्तों, तो इन तीनों पर आधारित एक कथा लिखी गई है पद्मावती। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की ओर। क्वेश्चन नंबर 26 में पूछा, सॉरी क्वेश्चन नंबर 27 की ओर। क्वेश्चन नंबर 27 में पूछा गया है इक्ता व्यवस्था लागू की गई थी। ऑप्शन ए है इल्तुतमिश, ऑप्शन बी है बलबन, ऑप्शन सी है आपका कुतुबुद्दीन ऐबक और ऑप्शन डी है नासरुद्दीन मोहम्मद के द्वारा। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका निकल कर आएगा ऑप्शन नंबर ए। इल्तुतमिश ने एक इक्ता प्रथा को लागू किया था। तो देखिए दोस्तों इल्तुतमिश जो था, जिस कुतुबुद्दीन ऐबक यानी कि 1206 में जिसने गुलाम वंश की स्थापना की थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने, तो कुतुबुद्दीन ऐबक का दामाद और एक सेना नायक था, साथ में उसका गुलाम भी था। इल्तुतमिश ने जो है आपका, इल्तुतमिश को दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। ये ही राजधानी को लाहौर से दिल्ली लेके आया था और इसने अपने साम्राज्य को कुछ इक्ताओं में बांट दिया था, कुछ भागों में बांट दिया था और हर एक भाग क्या कहलाया? इक्ता कहलाया। और जो इस भाग का जो अधिकारी होता था, जिस अधिकारी के तहत ये भाग की देखरेख की जाती थी, उस पार्ट की देखरेख की जाती थी, तो वो कहलाते थे आपका क्या? इक्तादार। वो क्या कहलाता था? इक्तादार कहलाता था। प्रत्येक इक्तादार के पास अपनी अपनी इक्ता होती थी। तो इसका सही आंसर आपका 27 का ए यानी कि आपका इल्तुतमिश। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 28 की ओर। वह वह सुल्तान जिसने स्वयं को खलीफा घोषित किया था। क्वेश्चन नंबर 28 में पूछा गया वह सुल्तान कौन था जिसने स्वयं को खलीफा घोषित किया था। तो दोस्तों इसका सही आंसर जो है आपका वो है कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी। देखिए दोस्तों, कुतुबुद्दीन मुबारक शाह जो था वो खिलजी वंश का अंतिम शासक था और जो खिलजी वंश था जलालुद्दीन खिलजी के द्वारा खिलजी वंश की स्थापना की गई थी और कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी वंश का अंतिम शासक था। तो देखिए दोस्तों 1316 के समय पर क्या हुआ था, इसके ही सेना नायक खुसरो खां द्वारा इसकी हत्या कर दी गई थी और खुसरो खां ने स्वयं को राजा घोषित किया था। तो जो कुतुबुद्दीन मुबारक शाह था इसने स्वयं को खलीफा घोषित किया था। इसी के साथ साथ कुछ अतरंगी हरकतों के लिए इसको जाना जाता है, जैसे ये दरबार पे नग्न अवस्था में घूमा करता था, निर्वस्त्र होकर घूमा करता था, कभी कभी ये स्त्रियों के कपड़े पहनकर दरबार में आया करता था। तो ऐसी कुछ अतरंगी घटनाओं के लिए, अतरंगी हरकतों के लिए कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी को जाना जाता है। वैसी इसकी एक अतरंगी हरकत थी जिसने स्वयं को क्या घोषित किया था, खलीफा घोषित किया था। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की ओर, 29 की ओर। यहां पर पूछा गया है सुल्तान जिसने आगरा नगर की स्थापना की थी या किया था। ऑप्शन नंबर ए है कुतुबुद्दीन ऐबक, ऑप्शन बी है खिज्र खां, ऑप्शन सी है फिरोज तुगलक और ऑप्शन डी है आपका क्या, सिकंदर लोदी, यानी कि सिकंदर लोदी। तो यहां पर सही आंसर निकल कर आएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सिकंदर लोदी। तो देखिए सिकंदर लोदी ने 1504 में आगरा नगर की स्थापना की थी। और जो सिकंदर लोदी है इसके विषय में कुछ और पॉइंट अगर हम देख के चलें तो गुलरुखी नाम से, किस नाम से, गुलरुखी उपनाम से क्या लिखा करता था, ये कविताएं लिखा करता था, बहुत अच्छा कवि था। गजे सिकंदरी, भूमि को नापने के लिए इसने गजे सिकंदरी चलाया और गुलरुखी के नाम से उपनाम से इसने क्या लिखी, कविताएं लिखी। और सिकंदर लोदी की जो मृत्यु हुई वो गले की बीमारी से हुई। तो कभी कभी क्वेश्चन पूछता है कि दिल्ली सल्तनत का वह शासक जिसकी मृत्यु गले की बीमारी से हुई थी, आप आंसर देंगे सिकंदर लोदी। ठीक है दोस्तों, लोदी वंश का संस्थापक कौन था? लोदी वंश का संस्थापक अगर हम देखते हुए चले तो लोदी वंश का संस्थापक था बहलोल लोदी। और दोस्तों लोदी वंश के विषय में आपको मैं एक पॉइंट और बताते हुए चलता हूं कि दिल्ली सल्तनत का पहला अफगान वंश था। पहला अफगान वंश कौन सा था आपका? लोदी वंश था। ठीक है दोस्तों, और दूसरा आपका निकल कर आएगा बाद में आपका मुगल वगैरह। आप देखिए आगे बढ़ते हैं, सॉरी दूसरा जो अफगान वंश निकल कर आएगा वो निकल कर आएगा सूर वंश। पहला अगर आप हम बात करें तो आपका है लोदी वंश, पहला अफगान वंश, और जो दूसरा वंश निकलेगा आपका वो निकल के आएगा सूर वंश, या जिसकी स्थापना की थी शेरशाह सूरी ने। तो ये दो जो है आपके अफगान वंश हैं, बाकी जो आपके देखने को मिले हैं तुर्की वगैरह आपके वंश देखने को मिलते हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आपका 30 की ओर। क्वेश्चन नंबर 30 में पूछा गया है चित्तौड़ पर कब्जा करने के बाद अलाउद्दीन खिलजी ने उसका नाम रख दिया था। ऑप्शन ए है खिरजाबाद, ऑप्शन बी है आदिलाबाद, ऑप्शन सी है किलोगढ़ी और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही आंसर है आपका क्या, खिरजाबाद। तो चित्तौड़ पर जब उसने कब्जा किया था तो उसका नाम इसने क्या रख दिया था, खिरजाबाद रख दिया था।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 31 की ओर। सिकंदर सानी, जिसको आप सिकंदर ए सानी भी कहते हैं, सिकंदर सानी की उपाधि किस सुल्तान ने धारण की थी? ऑप्शन ए है बलबन, ऑप्शन बी है आपका फिरोज तुगलक, ऑप्शन सी है अलाउद्दीन खिलजी और ऑप्शन डी है आपका क्या, सिकंदर लोदी। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका निकलेगा अलाउद्दीन खिलजी। तो देखिए दोस्तों यहां पर क्या था, अलाउद्दीन खिलजी बहुत महत्वाकांक्षी शासक था। इसने अपने ही ससुर और अपने ही चाचा जलालुद्दीन खिलजी की हत्या की थी कड़ा मानिकपुर पे, और स्वयं को राजा घोषित किया था, स्वयं को सुल्तान घोषित किया था। सुल्तान बनने के बाद देखिए इसकी जो इच्छा थी वो पूरे विश्व को जीतने की थी, पूरी दुनिया को जीतने की इसकी इच्छा थी, जैसे सिकंदर ने किया था। इसके लिए इसने 4 लाख से ऊपर की सेना भी रखी, परंतु कुछ ऐसी घटनाएं हुई, कुछ ऐसी परिस्थितियां बनी कि ये उस युद्ध अभियान पर जा नहीं सका। तो उस अभियान पर तो जा नहीं सका सिकंदर के समान, तो इसने क्या करा, स्वयं एक उपाधि ले ली और उपाधि का नाम कहलाया सिकंदर सानी। सिकंदर सानी का अर्थ होता है दूसरा सिकंदर। क्या होता है इसका अर्थ? दूसरा सिकंदर। तो दोस्तों याद रखिएगा सिकंदर सानी की उपाधि किसने ली थी? आपका अलाउद्दीन खिलजी ने ली थी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आपका 32 की ओर को। क्वेश्चन नंबर 32 में पूछा गया है यहां पर आपका, फारसी यात्री अब्दुल रज्जाक किसके शासनकाल में भारत आया था? ऑप्शन ए है आपका यहां पर देवराय प्रथम, ऑप्शन बी है देवराय द्वितीय, ऑप्शन सी है हरिहर द्वितीय और ऑप्शन डी है आपका विरूपाक्ष द्वितीय। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका क्या, देवराय द्वितीय। देवराय द्वितीय के टाइम पे फारसी यात्री अब्दुल रज्जाक कहां आया था? भारत आया था। तो देवराय द्वितीय कहां का राजा था? ये राजा था आपका विजयनगर का, या ठीक है दोस्तों। और विजयनगर की स्थापना की थी हरिहर बुक्का नामक दो भाइयों ने, और कब की थी इन्होंने? 1336 में। ठीक है दोस्तों, जो संगम वंश हुआ करता था, विजयनगर का पहला वंश संगम वंश, तो संगम वंश की स्थापना की थी हरिहर बुक्का ने अपने पिता संगम के नाम पे। तो उसी संगम वंश का एक अन्य राजा था, आगे चल के एक राजा आया था जिसका नाम था देवराय सेकंड। तो देवराय सेकंड का जो आपका टाइम पीरियड था, अगर इसके टाइम पीरियड की हम बात करें, इसका शासनकाल की बात करें, तो 1424 से लेकर 1446 तक इसने राज किया। और इसी के समय आपका 1442 यानी कि 1442 में आपका देवराज जो अब्दुल रज्जाक था वो कहाँ आया था? 1442 में अब्दुल रज्जाक फारसी यात्री विजयनगर आया था। इसके शासनकाल में भारत में इसने यात्रा की थी। ठीक है दोस्तों, तो विजयनगर देखिए, मोहम्मद बिन तुगलक जब दिल्ली सल्तनत का राजा था तो उसके समय पर हरिहर बुक्का ने विजयनगर की स्थापना की थी। देखिए विजयनगर जो है आपका, इसकी राजधानी हम्पी थी कर्नाटक के पास यहां पर। तो देखिए दोस्तों, चार वंशों ने विजयनगर में राज किया है। पहला वंश आपका निकल कर आया है विजयनगर में संगम वंश, और आपका दूसरा वंश था यहां पर सालू वंश, तीसरा था तुलु वंश, और चौथा जो वंश यहां पर बना था आपका वो था आपका आरवीडु वंश। कौन सा वंश? आरवीडु वंश। ठीक है दोस्तों, तो याद रखिएगा विजयनगर में आपका कितने वंश ने राज किया था? आपका चार वंशों ने राज किया था। उसी में संगम वंश का राजा था एक देवराय द्वितीय।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 33 की ओर। यहां पर पूछा गया है तेलुगु साहित्य का क्लासिक युग किस राजा के कार्यकाल में था? ऑप्शन ए है राम राय, ऑप्शन बी है आपका कृष्णदेव राय, ऑप्शन सी है आपका सदाशिव राय और ऑप्शन डी है आपका वीर नरसिंह। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है, इसका सही आंसर है आपका क्या? Option B Krishnadeva Raya. तो देखिए कृष्णदेव राय सबसे महान शासक माने जाते हैं पूरे भारतवंश के। ये इतने महान शासक थे कि बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुके बाबरी में क्या लिखा है? तुजुके बाबरी में बाबर ने कृष्णदेव राय को भारत का सबसे महान शासक बताया है। किसने? बाबर ने। ठीक है दोस्तों, यहां से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। और जो कृष्णदेव राय थे विजयनगर के सबसे महान शासक माने जाते हैं। कृष्णदेव राय जो थे स्वयं में एक क्या थे? साहित्यकार थे। इन्होंने आमुक्त मालदेय, जाम्बवती कल्याणम और उषा परिणय जैसी पुस्तकें लिखी हैं और इन्हीं के दरबार में आपके तेलुगु साहित्य के 8 प्रसिद्ध कवि रहा करते थे, जिनको क्या कहा जाता था? अष्ट दिग्गज कहा जाता था। ठीक है दोस्तों, अष्ट दिग्गज। क्वेश्चन पूछेगा अष्ट दिग्गज किसके दरबार में थे? आप आंसर देंगे कृष्णदेव राय के दरबार में थे। इसी कारण से देखिए तेलुगु साहित्य का क्लासिक युग बोला जाता है किसको? कृष्णदेव राय के शासनकाल को। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 34 की। क्वेश्चन नंबर 34 में पूछा गया है आपका सिर्रे अकबर फारसी अनुवाद है। ऑप्शन बी है उपनिषदों का, ऑप्शन ए है उपनिषदों का, ऑप्शन बी है रामायण का, ऑप्शन सी है महाभारत का और ऑप्शन डी है आपका वेदों का। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सिर अकबर किसका फारसी अनुवाद है? यह है आपका किसका? उपनिषदों का फारसी अनुवाद है। अब क्वेश्चन ये निकलता है कि सिरे अकबर का जो फारसी अनुवाद किया गया है उपनिषदों का, ये किसके द्वारा किया गया था? तो देखिए दोस्तों, शाहजहां के सबसे बड़े बेटे, क्या नाम था उसका? उसका नाम था दारा शिकोह। दारा शिकोह द्वारा आपका उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया गया और इसका नाम रखा गया सिरे अकबर। और सिरे अकबर का अर्थ होता है, इसको अगर मैं हिंदी में बताते हुए चलूं आपको सिरे अकबर का अर्थ, तो इसका अर्थ होता है महान रहस्य। महान रहस्य को बोला जाता है सिरे अकबर। ठीक है दोस्तों, दारा शिकोह द्वारा अनुवाद किया गया था। <clears throat> आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 35 की ओर। क्वेश्चन नंबर 35 में पूछा गया है अकबर द्वारा प्रारंभ किए गए मुद्रा संबंधी सुधार के पश्चात राजकीय टकसाल का वैधानिक अध्यक्ष किसे बनाया गया था? तो इसका सही आंसर है देखिए दोस्तों ख्वाजा अब्दुस समद को। ख्वाजा अब्दुस समद को अकबर के द्वारा क्या बनाया गया था? राजकीय टकसाल का वैधानिक अध्यक्ष बनाया गया था। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 36 की। क्वेश्चन नंबर 36 में पूछा गया है अबुल फजल ने किस संगीतज्ञ के संदर्भ में कहा था कि उसके जैसा गायक पिछले 1000 वर्षों में भारत में नहीं हुआ है? किसने कहा था? अबुल फजल के द्वारा। अबुल फजल देखिए दोस्तों, अबुल फजल आपका अकबर का एक प्रिय मित्र था, अकबर के दरबार में कवि और लेखाकार साहित्यकार था, और इसी ने क्या लिखी है? अकबर नामा। अकबर के ऊपर जो पुस्तक लिखी गई है अकबर नामा, वो किसके द्वारा लिखी गई है? अबुल फजल के द्वारा लिखी गई है। तो अबुल फजल द्वारा ये कथन किसके लिए कहा गया था, यहां पर क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका सही आंसर होगा आपको ऑप्शन नंबर ए, तानसेन के द्वारा। देखिए तानसेन बहुत बड़ा संगीतज्ञ था अकबर के दरबार में, नवरत्नों में से एक था अकबर के। और जो तानसेन का वास्तविक नाम था, तानसेन का वास्तविक नाम था रामतनु। वास्तविक नाम क्या था? रामतनु। 1506 के समय, 1506 ईस्वी में इसका जन्म हुआ था और इसका जन्म हुआ था कहां? ग्वालियर में। तो ये देखिए यहां से भी क्वेश्चन पूछता है कि तानसेन का जन्म कहां हुआ, जन्म स्थान था ग्वालियर, सन था 1506 और अकबर के दरबार में महारत्नों में से एक था। बहुत सारे इसने राग बनाए और देखिए रामतनु पांडे इसका रियल नेम था, वास्तविक नाम इसका रामतनु था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 37 की ओर। क्वेश्चन नंबर 37 यानी 37 में पूछा गया है, लोगों में लोकप्रिय नाम मुजहिद से जाना जाने वाला सूफी संत था। तो देखिए क्वेश्चन यहां पर 37 का सही आंसर आपका निकल कर आता है शेख अहमद सरहिंदी। शेख अहमद सरहिंदी जो थे वो उनका जो लोकप्रिय नाम था, लोग जिस नाम से उन्हें जानते थे वो नाम था आपका मुजहिद। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 38 की ओर। 38 में पूछा गया है 16वीं और 17वीं शताब्दी के मध्य का वह क्षेत्र जो विश्व का सर्वाधिक मलबरी रेशम उत्पादक क्षेत्र बना। ऑप्शन ए है बंगाल, ऑप्शन बी है मैसूर, ऑप्शन सी है कश्मीर और ऑप्शन डी है आपका अहमदाबाद। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपका क्या है? ऑप्शन नंबर ए यानी कि बंगाल। ठीक है, आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर 39 की ओर। अबदार खाना, क्या अबदार खाना किस विभाग से संबंधित था? ऑप्शन ए है वेतन विभाग, ऑप्शन बी है उद्यान विभाग, ऑप्शन सी है आपका जल आपूर्ति विभाग और ऑप्शन डी है आपका डाक विभाग। तो दोस्तों इसका सही आंसर है अबदार खाना जो था उसका संबंध था जल आपूर्ति विभाग से। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 40 की ओर को। मुगल सेना में अहदिस, मुगल सेना में यानी कि मुगल सैन्य विभाग में अहदिस था पैदल दस्ता, मंजलिक चालक इकाई, प्रशिक्षित सुरक्षा दस्ता या उच्च वर्गीय घुड़सवार। तो देखिए दोस्तों मुगल सैन्य विभाग में मुगल काल में उच्च वर्गीय, जो उच्च वर्ग के घुड़सवार होते थे जिनको आपका दो अस्पा एक अस्पा कहा जाता था, एक अस्पा दो अस्पा के अनुसार जो चलते थे, उन सैन्य विभाग में जो उच्च वर्गीय घुड़सवार थे उनको कहा जाता था क्या? अहदिस। क्या कहा जाता था? अहदिस कहा जाता था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 41 की ओर को। क्वेश्चन नंबर 41 में पूछा गया है विलियम नोरिस एक राजदूत, अंग्रेज राजदूत था, अकबर के दरबार में, जहांगीर के दरबार में, औरंगजेब के दरबार में और फर्रुखसियर के दरबार में। तो दोस्तों इसका सही आंसर है आपका औरंगजेब के दरबार में। ठीक है दोस्तों, ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा इसको भेजा गया था। कुछ यहां पर परमिशंस लेनी थी, कुछ यहां पर सहमति लेनी थी, कुछ सहायता के लिए यहाँ पर इसको कुछ भेजा गया था। किसको? विलियम नॉरिस को। और किसके दरबार में भेजा गया था? औरंगजेब के दरबार में। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 42 की ओर को। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 42 की। क्वेश्चन नंबर 42 में बोला गया है मुहतसिब विभाग खोलने वाला मुगल शासक था। ऑप्शन ए है आपका यहां पर अकबर, ऑप्शन बी है आपका जहांगीर, ऑप्शन सी है आपका शाहजहां और ऑप्शन डी है आपका औरंगजेब। तो देखिए मुहतसिब जो विभाग था, मुहतसिब किसके द्वारा खोला गया था? औरंगजेब के द्वारा खोला गया था। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। बात करें मुहतसिब की, तो मुहतसिब देखिए एक अधिकारी का नाम भी होता था मुहतसिब। जो मुहतसिब विभाग था उसका जो उच्च अधिकारी था उसका नाम था मुहतसिब। तो मुहतसिब का काम क्या था? देखिए मुहतसिब का काम था आम जनता में सदाचार को देखने वाला। किसको? सदाचार को देखने वाला, अर्थात जो जनता को दुष्चरित्रता से बचाने वाला अधिकारी, बचाने वाला विभाग क्या था? मुहतसिब था। ये मुहतसिब जनता के आचरण को देखा करता था, जनता के आचरण का जो है डिसीजन, न्याय वगैरह किया करता था। कौन? मुहतसिब और मुहतसिब विभाग। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 43 की ओर को। यहां पर पूछा गया है शाहजहां की प्रिय पत्नी मुमताज महल, किसकी? मुमताज महल की मृत्यु हुई थी आगरा में, दिल्ली में, बुरहानपुर में या अजमेर में। तो दोस्तों इसका सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि बुरहानपुर में। ठीक है दोस्तों, तो देखिए जो शाहजहां की पत्नी हुआ करती थी मुमताज महल, मुमताज महल का जो वास्तविक नाम था वो था आपका क्या? इसका वास्तविक नाम था आपका जो प्रसिद्ध नाम है इसका अर्जुमंद बानो बेगम। ठीक है, अर्जुमंद बानो बेगम इसका वास्तविक नाम था। बाद में इसका नाम मुमताज महल पड़ा। और देखिए इसकी जो मृत्यु हुई थी वो हुई थी आपकी 1631 के समय पर। मृत्यु का कारण क्या था? मृत्यु का कारण था प्रसव पीड़ा। प्रसव पीड़ा की वजह से इसकी मृत्यु हुई थी 1631 में। वास्तविक नाम था अर्जुमंद बानो बेगम। और इसी की याद में आगे चलकर शाहजहां ने क्या बनाया? ताजमहल का निर्माण कराया, जो विश्व के 7 अजूबों में से एक है और कहां स्थित है? आगरा में स्थित है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 44 की ओर को। यहां पर पूछा गया रज्मनामा फारसी अनुवाद है पंचतंत्र का, रामायण का, महाभारत का, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए दोस्तों जो इसका सही आंसर है वो आंसर है आपका महाभारत का। अकबर के समय पर रज्मनामा का फारसी में अनुवाद कराया गया था। जो देखिए फैजी, अबुल फजल की जो मैंने बात करी थी अभी, जिन्होंने अकबरनामा को लिखा है, उन्हीं के बड़े भाई थे फैजी, उनका नाम था फैजी। तो फैजी जो थे अकबर के समय पर जो आपका अनुदान विभाग था, अनुवाद विभाग जो हुआ करता था, अनुवाद विभाग के जो प्रधान थे उनका नाम था फैजी। तो इसी अनुवाद विभाग के द्वारा महाभारत का फारसी में अनुवाद किया गया था और वो नाम क्या कहलाया आपका? वो नाम कहलाया रज्मनामा। और रज्मनामा का अगर मैं अर्थ आपको हिंदी में समझाते हुए चलूं तो इसका अर्थ होता है आपका क्या? युद्धों की पुस्तक। किसकी? युद्धों की पुस्तक। युद्ध वगैरह के विषय में जिस पुस्तक में लिखा गया है उसको रजनामा कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 45 की ओर को।
क्वेश्चन नंबर 45 में पूछा गया है सर विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना कब की थी? तो दोस्तों इसका सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि 1784 में सर विलियम जोन्स द्वारा एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की गई थी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 46 की ओर को। यहां पर पूछा गया है बंग भंग विरोधी आंदोलन के दौरान कराइकल आपका सर्कुलर संबंधित था, किससे संबंधित था? यहां पर ऑप्शन दिया गया है आपका क्या, यातायात से, उद्योग से, शिक्षण संस्थानों से, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो 46 का सही आंसर है वो आपका है निकल कर आएगा क्वेश्चन नंबर आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी इसका सही आंसर है शिक्षण संस्थानों से। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 47 की ओर को। यहां पर पूछा गया है भारत का आर्थिक इतिहास, भारत का आर्थिक इतिहास किसने लिखा है? आरसी मजूमदार ने, आरसी राय चौधरी ने, विपिन चंद ने या फिर आरसी दत्त ने। तो देखिए देखो भारत का जो आर्थिक इतिहास है वो किसको द्वारा लिखा गया, वो लिखा गया है आपका option number D RC Dutt के द्वारा। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 48 को। किस भारतीय को प्रथम बार बंगाल का उपदीवान नियुक्त किया गया था? क्या नियुक्त किया था? उपदीवान नियुक्त किया गया था। यहां पर ऑप्शन आपके निकल कर आए हैं राजा सिताब राय, मोहम्मद रजा खान, आसफ खान और डी है आपका दुर्गादास। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो है आपका मोहम्मद रजा खान। मोहम्मद रजा खान को पहला भारतीय था जिसको बंगाल का उपदीवान नियुक्त किया गया था। क्वेश्चन नंबर 49 की ओर बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 49 में यहां पर पूछा गया है एल्फिस्टन कहां का गवर्नर था? 49 का आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, जो एल्फिस्टन था वो कहां का गवर्नर था? बंबई का गवर्नर था। और लास्ट आज के वीडियो का हम लास्ट क्वेश्चन यहां पर करने जा रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 50। यहां पर पूछा गया है पोस्ट ऑफिस एक्ट अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया था? ऑप्शन है आपका option number A 1852, option number B है आपका 1853, ऑप्शन नंबर सी है आपका 1854 और ऑप्शन नंबर डी है आपका 1855। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो होगा आपका 18, आपका क्या यहां पर निकल कर आएगा आपका ऑप्शन नंबर सी 1854। 1854 में आपका पोस्ट ऑफिस एक्ट अधिनियम पारित किया गया था। ठीक है दोस्तों, तो आज हमने बात करी जो आपका प्रवक्ता संवर्ग के हिस्ट्री का जो पेपर था उसके 50 क्वेश्चनों को हम देखते हुए चले। तो वीडियो कुछ लंबा ना बने, कुछ ज्यादा लंबा ना हो जाए, इसकी वजह से मैं 50-50 क्वेश्चनों को यहां पर देता हूं आपको। 50-50 क्वेश्चनों में तोड़ के मैं इस वीडियो को लेकर आया हूं। तो नेक्स्ट जो हमारा वीडियो निकल कर आएगा उसमें हम जो नेक्स्ट आपका 51 से 100 तक क्वेश्चन है उसकी बात करेंगे और इसी प्रकार से प्रस्तावित रूप में, विस्तारित रूप में उसको पढ़ते हुए चलेंगे, समझते हुए हम चीजों को चलेंगे। तो दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। आपको ये वीडियो कैसा लगा एक लाइक बटन दबाइए और हमारे जो चैनल है इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। जिन मित्रों ने, जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबा लीजिए ताकि हमारे द्वारा जब भी कोई वीडियो आपके लिए अपलोड किया जाए सबसे पहले रिंग आपके पास पहुंच जाए, नोटिफिकेशन बेल आपका बज जाए। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जहां पर हम बात करेंगे आगे के क्वेश्चनों की। तब तक के लिए धन्यवाद।